दोस्तों, Indian railway finance corporation limited की बात करें तो आज स्टॉक में दो प्रतिशत के आसपास की गिरावट हुई है, लेकिन इस गिरावट से पहले स्टॉक ऑलरेडी ज़बरदस्त तेज़ी बता चुका था और आप देख सकते हो ऊपर के लेवल से आगे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग, लेकिन जिस तरह से सिग्नल दिखाई दे रहे उस हिसाब से स्टॉक इस बार फ्रेश हाई बनाने को तैयार है, यानी स्टॉक 200 को क्रॉस करने को तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे रिजल्ट के बाद कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिनको एक एक करके हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा सबसे जो बड़ी बात है कि रेलवे शेयरों की वजह से हमारा जो इंडियन स्टॉक मार्केट है वो बहुत ज़बरदस्त बढ़ते हुए एक इसने एक माइलस्टोन अचीवमेंट किया है। तो सभी पीएसयू स्टॉक दौड़ रहे हैं और जैसे कि अब इलेक्शन का दौर अंतिम समय में आ चुका है और जल्द ही नई सरकार का गठन होगा, उसके बाद एक स्टेबल गवर्नमेंट आने के बाद रेलवे के शेयरों में फिर से एक ज़बरदस्त तेज़ी शुरू होगी। इसकी आशा की वजह से ही यहाँ पे शानदार तेज़ी बनने लगी और रिजल्ट भी इस बार काफ़ी अच्छा रहा है। तो अब आगे की क्या रणनीति हो सकती है उसको समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से और क्या इस लेवल पे खरीदारी की जा सकती है। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले irfc के कारोबार की बात कर ले तो आज स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई 181 पर, क्लोजिंग थी कल की 179 की। कल ज़बरदस्त दौड़ लगाई थी और आज भी शुरुआत शानदार की। 183 का इंट्राडे में हाई बन गया, यानी पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशन में ही स्टॉक जो 160 के आसपास था वो 180 को पार कर गया। वैसे इंट्राडे का लो 173 का बना, यानी प्रॉफिट बुकिंग आ गई ऊपर के लेवल से, क्योंकि काफ़ी बड़े फंड हाउस जो भारी मात्रा में क्वांटिटी में खरीदारी करते वो एक सीमित दायरे में जैसे ही प्रॉफिट पहुंचता है उस हिसाब से उनका प्रॉफिट निकालने की वो कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे 176 के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है, जहाँ पे 1.92% की गिरावट यानी लगभग 2% के आसपास की गिरावट देखने को मिली। तो 173 इंट्राडे का लो है, लेकिन हाई 183 का है, यानी एक दिन में ही दस रुपये का बड़ा जंप देखने को मिला। 52 वीक का जो लो है वो 31.20 का है और हाई 192 का है। और एक सौ बानवे का हाई बनाने के बाद स्टॉक लगातार नीचे आया, काफ़ी नीचे आया, एक सौ बीस रुपये के आसपास आ गया था। अब आप देख सकते हैं स्टॉक फिर से बिल्कुल एक नई लाइफ टाइम हाई बनाने को तैयार हो चुका है। 183 आज चला गया। आने वाले एक दो ट्रेडिंग सेशन में अगर बाजार ने साथ दिया तो ये 200 को टच कर सकता है, ऐसी उम्मीद दिख रही है। रेल विकास निगम लिमिटेड की अगर बात कर ले तो आज स्टॉक ने एक बिल्कुल फ्रेश हाई बना दी और आप देख सकते हो कि उसके बाद में स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग इधर भी आई। तो स्टॉक की जो क्लोजिंग है 341 के आसपास रही, जहाँ पे 0.18% की गिरावट देखने को मिली। लेकिन उससे पहले इसने आज कमाल कर दिया। आप देखो इंट्राडे का जो लो है वो 331 का है, लेकिन जो हाई है वो 358 का है। तो एक ऑल टाइम हाई बना दी। स्टॉक जो कह रहे थे कि स्टॉक आने वाले इसमें नीचे आ जाएगा, बिल्कुल ऐसा हुआ नहीं, बल्कि इसने एक ज़बरदस्त हाई बनाई। 52 वीक का लो है वो देख लो कि 110 का और हाई 358 का है और ऑल टाइम लो रेंज इसकी दस रुपये की, लेकिन हाई 358 की है। ज़बरदस्त प्रदर्शन किया है और अब ये थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग और स्टॉक फिर से दौड़ने को तैयार है। तो दोनों शेयर काफ़ी शानदार है। तो यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, irfc ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया है। अब इस रिजल्ट को लेकर ही इन्वेस्टर की मीटिंग बुलाई गई है और अपने इन्वेस्टर के साथ में ऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को डिस्कस किया जाएगा और इस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से इसकी जो कॉल रिकॉर्डिंग होगी वो उनके साथ शेयर की जाएगी और एक्सचेंज को भी इसकी जानकारी दी गई और इसीलिए इन्वेस्टर मीटिंग बुलाई गई है। तो यहाँ पे टाइम हमारे सामने आ चुका है, फ्राइडे 24 मई 2024 को 3 बजे शाम के टाइम में यहाँ पे देख सकते हो कि कंपनी अपना क्वार्टर फोर का रिजल्ट है जो उनके साथ में डिस्कस करेंगी। तो ये ऑडिटेड रिजल्ट होगा और आप देख सकते हो कि इसके अंदर क्या पॉजिटिव बात रहेगी, क्या कमी रह गई है, वो सारी जानकारी इस इन्वेस्टर मीटिंग के दौरान डिस्कस की जाएगी। तो ये 24 मई तारीख आ चुकी है हमारे सामने और ये कंपनी अपने रिजल्ट को इनके साथ में शेयर करने वाले हैं। तो इस कॉन्फ्रेंस के दौरान देखें तो यहाँ पे कंपनी के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उमा रानाडे, वो शामिल होंगे। इसके अलावा शैली वर्मा जो डायरेक्टर फाइनेंस है वो भी इसमें शामिल होंगे और सुनील कुमार गोयल जो जी सी जी एम है और सी एफ ओ है irfc के, वो भी यहाँ पे शामिल होंगे और अपने जो भी विचार है व्यक्त करेंगे। तो कुल मिला के ये हमारे सामने डेटा आ चुकी है और रिजल्ट को डिस्कस किया जाएगा। कंपनी ने डिविडेंड का ऐलान भी कर दिया है, तो 70 पैसे का डिविडेंड कंपनी देने जा रही है और ये फाइनल डिविडेंड है। और ये डिविडेंड जो एजीएम होगी उसके दौरान शेयर होल्डर की पहले रजामंदी ली जाएगी और जैसे उनकी मंजूरी मिल जाएगी उसके बाद में अगले 30 दिनों के अंदर वो डिविडेंड आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो ऑलरेडी बहुत अच्छा डिविडेंड दे चुका है। आईपीओ जब से आया उसके बाद में लगभग 5 रुपये तक का डिविडेंड मिल चुका है, यही सबसे बड़ी बात है। साथ में कंपनी पचास हज़ार करोड़ रुपये की फंड रेजिंग भी करने जा रही है और एजीएम के दौरान इसकी भी मंजूरी ली ली जाएगी। तो फाइनेंशियल 2024-25 के लिए कंपनी बड़ा फंड जुटाने जा रही है, जिससे एक बात समझ में आ रही है कि बहुत सारे प्रोजेक्ट को मंजूरी देगी कंपनी और सरकार की तरफ से जो मंशा है कि रेलवे के इंफ्रा प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है, इसमें फंड की जरूरत पड़ेगी, तो यहाँ पे पचास हज़ार करोड़ की फंड रेजिंग भी की जा रही है और ये बहुत बड़ी बात है। अब यहाँ पे irfc को लेकर मेहता इक्विटीज़ के रियांक अरोड़ा का कहना है कि स्टॉक के लिए जो रजिस्टेंस है 180 से 183.25 के आसपास है। डेली चार्ट पैटर्न पे स्टॉक पॉजिटिव दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे कुछ हर्डल दिखाई दे रहा है। ये रजिस्टेंस ब्रेक होगा तब इसमें एक अच्छी तेज़ी बन सकती है। तो ये जो पॉजिटिव सिग्नल तभी दिखाई दे रहे हैं, इसमें एक सौ पचासी को पार करना है। 185 को अगर पार कर लिया तो फिर ये 192 और फिर 200 के टारगेट दिखा सकता है।
तो उनके हिसाब से देखें तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 160 से 165 के आसपास का एक सपोर्ट दिखाई दे रहे और ये देख सकते हो कि आपको इसमें जो खरीदारी तभी करनी है जब एक सौ पचासी को पार कर जाए और इससे नीचे स्टॉक रहे तो आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है, यानी एक बार 185 को पार करने के बाद नई तेज़ी के साथ स्टॉक आगे बढ़ सकता है, ये रियांक अरोड़ा का कहना है। दूसरी तरफ देखें तो रेलिगेयर ब्रोकिंग की तरफ से देखें रोहन शाह का कहना है कि स्टॉक ने यहाँ पे एक बुलिश ट्रेंड दिखाया है, काफ़ी समय के बाद एक फ्रेश ब्रेकआउट देखने को मिला है और यहाँ से एक अच्छी संभावना दिख रही है। तो स्टॉक के लिए जो सपोर्ट दिखाई दे रहा है 170 से 165 के आसपास है। इन सपोर्ट को आपको मेंटेन करना है और एक इसमें खरीदारी की संभावना बन रही है। जो टारगेट आने वाले इसमें 200 और फिर 220 के टारगेट देखने को मिल सकते हैं मीडियम टर्म में, यानी कम समय में ही आपको 220 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन इसमें आपको स्टॉप लॉस जो सपोर्ट है उसको स्टॉप लॉस समझना है और उसके हिसाब से आपको इसमें निवेश को बनाए रखना है। अब यहाँ पे देखो कि मंगलवार के दिन स्टॉक मार्केट ने एक नया इतिहास रचा, बिल्कुल माइलस्टोन अचीवमेंट किया, 5 ट्रिलियन मार्केट कैप बन गया हमारा। तो ये जो 5 ट्रिलियन डॉलर का जो मार्केट कैप बना सिर्फ 6 महीनों के अंदर, जो 4 ट्रिलियन मार्केट कैप था नवंबर लास्ट ईयर, तो देख सकते हो कि जो ये तेज़ी आई इसमें रेलवे के शेयरों का बड़ा योगदान रहा। तो देखो कि जो रेलवे के शेयर जिसमें रेल विकास निगम लिमिटेड, irfc हो या फिर आईआरसीटीसी, इन्होंने एक ज़बरदस्त दौड़ लगाई और इसकी वजह से ये हमें तेज़ी देखने को मिली बाज़ार में। ये जो काफ़ी ज़बरदस्त माहौल बना। अब rvnl की ही बात कर ले तो rvnl ने देख लो कि काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया और इसने ऑल टाइम हाई बनाई 345 की 15% की तेज़ी के साथ और ये काफ़ी ज़बरदस्त प्रदर्शन इसने करते हुए दिखाया। पिछले एक सप्ताह में ही 25% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया स्टॉक ने। तो आप समझ सकते हो कि ईयर बेसिस पे इसका जो प्रॉफिट है इस बार 433 करोड़ के आसपास रहा है, इसका असर भी देखने को मिला। तो काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया इसका, देख ही सकते हो। इसके अलावा I R F C, I R F C ने भी देखो कि 182 का हाई बनाया, काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया स्टॉक ने और आप देख सकते हो कि इस बार जो रिजल्ट है वो भी काफ़ी बेहतर रहा, उसका असर भी देखने को मिला। इसके अलावा अगर आप देखें तो जुपिटर वैगन, इसने भी अपना एक 52 वीक का हाई बना दिया, 542 तक स्टॉक चला गया। और इसके अलावा I R C T C, I R C T C one thousand one hundred twenty two का इसने भी एक 52 वीक का हाई बना दिया। तो ये जितने रेलवे के शेयरों ने इन्होंने ज़बरदस्त तेज़ी बताई। रेलटेल कॉर्पोरेशन की बात करें तो इस स्टॉक ने भी ज़बरदस्त तेज़ी बताई, इंट्राडे में 435 तक चला गया। और बी एम एल की बात करें तो इसने एक फ्रेश लाइफ टाइम हाई बनाई, स्टॉक 4240 तक चला गया। तो जितने रेलवे शेयर है उन्होंने सहयोग किया, जिसकी वजह से एक ज़बरदस्त हमें तेज़ी देखने को मिली और irfc ने भी कमाल किया, उसका योगदान भी पूरा यहाँ पे है। काफ़ी समय के बाद माहौल पॉजिटिव बनने लगा है। ऐसे में इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करें, आने वाले समय आपको ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है। एक बार पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं, तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 152 का पहला सपोर्ट है।
एक सौ बावन का सपोर्ट टूटा तो सीधा स्टॉक 131 तक जा सकता है। अब यहाँ पे गिरावट नहीं रुकी तो फिर 119 तक जा सकता है। ये तभी पॉसिबल है जब बाजार में बहुत बड़ी गिरावट का दौर शुरू हो, वरना इतना नीचे स्टॉक अब नहीं जाएगा। पॉजिटिव माहौल बना तो 185 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस पार होती है बड़ी तेजी शुरू होगी। सेकंड रेजिस्टेंस सीधा 197 के आसपास है, जो बिल्कुल एक फ्रेश हाई बनती हुई दिखाई देगी। और एक बार एक सौ सत्तानवे को पार किया तो फिर 218 यानी 200 को पार करके स्टॉक 218 तक जाता हुआ दिखाई देगा। फिर इसमें एक तेजी बड़ी बनेगी, उसको कोई रोक नहीं पाएगा। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि irfc में खरीदारी कर ली जाए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.